हेलो साथियों, हेलो दोस्तों, आज किस वीडियो के माध्यम से एक वार पुनह आप लोग के साथ जूड़ चुका हूँ मेरी प्यारी सिस्टर खास करके आपके लिए है, वैसे तो मैं सारे के नेटों को एक अलग से वीडियो बना करके दूँगा लेकिन एनियम के लिए सिर्फ अलग से वीडियो बना करके दे रहा हूँ आप लोग बहुत दिनों से इंतजार कर रहे थे कि BTSC के नई वैकेंसी कब तक आएंगे एक वैकेंसी तो आया हुआ है, दूसरी वैकेंसी कब तक आएंगे सारी बात इस वीडियो में करने वाला हूँ एक बार और मैं अपनी प्रूफ दे देता हूँ आप लोग बोलते रहते हैं कि सर हमेसा जोटी बोलते हैं ऐसा करते हैं, लेकिन एक और पुना मैं आपको जानकारी दे देता हूँ मेरा पहले वारा वीडियो अभी वी चैनल पर परा हुआ है मैं एक वीडियो को डिलीट नहीं करता हूँ और आपको मैंने पहले ही बोला था कि आप लोग अब पढ़ना शुरू कर दीजे नया वैकेंसी के लिए आने वाले एनिय म की वैकेंसी के लिए आप लोग पढ़ना शुरू कर दीजे अब जो नया वैकेंसी आएंगे उसमें परिक्षा होगा तो आप लोग उस ताम यकिन नहीं किये थै आज मैं आपको प्रूप दिखा देता हूँ और एक नया नियामा वाली बनाने को लेकर के सरकार तयार हो चुके हैं और उस नया नियामा वाली में क्या होने वाला है कितने अंकों के परिक्षा होगा कितने टाइम होगा परिक्षा के लिए experience वाले को कितने वेटेज दिये जाएंगे पूरी system आ चुकी है पूरी नियामावली बन करके आ रही है तो आपको मैं इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ और आपको अभी से नया वैकेंसी के लिए तयारी करना शुरू कर देना है बिलिकुल रूप से नये वैकेंसी के लिए तो चलिए सबसे पहले मैं आपको स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ और दिखा देता हूँ कि विहार स्वास्त विभाग के लिए नया नियामावली जो बन रहे हैं परिच्छा बेसिस पर होने वाला वह क्या-क्या सिस्टम है और आप लोगों को तैयारी भी कैसे करना है वह भी चीज़ दिखा दूंगा साथी वीटीसी के लिए नये व 501 बात कर रहा हूँ आने वाली वैकेनसि कब तक आंगे पूरी डिटेल्स जानकारी लेंगे तो सबसे परहले हम लोग स्क्रीन पर चलते हैं और देख लेते हैं नियमा वाली को और समझ लेते हैं नियमा वाली को देखने से पहले अगर आप नोट्स लेना चाहते हैं तो इसे देख लेते हैं फिर आगे बढ़ेंगा एनेम की आगे आने वाली पर्मानेंट वैकेंसी के लिए परिक्षा होगा और परिक्षा के तयारी करने के लिए आप लोग हमसे नोट्स ले सकते हैं विविया एनेम कुश्चन का नोट्स बता दू चार हजार से जएदा लोगों को नोकरी दिलाने में अभी तक मदद क्या साइद आपको भी मदद कर सकूँ इसलिए बिलंब मत करिये जल्दी से नोट्स ले लिजिए नोट्स लेने के लिए आप लोगो करना क्या है कि आप लोगो सिर्फ 200 रुपिया पेमेंट करना है 200 रुपी पेमेंट करना है गुगल पे या फिर फोन पे से और इस नमबर पर आप लोग को payment करना यह नमबर आप लोग देख सकते हो 87, 89, 79, 42, 42 और 29 इस नमबर पर आप लोग यहाँ पर WhatsApp पर मेसेज करके हमसे आप लोग 200 रुपया Google पर फिर फोन पर करके आप लोग notes ले सकते हैं क्योंकि vacancy permanent आने वाली है अब दोस्तों इस notes में आप लोग को मिलेंगे क क्या क्या एक हजार विविए जी के questions का notes मिल जाएगा इसके साथ ही एनेम और सब्जेक्ट का questions रहेगा जिसका 2000 questions रहेंगे previous year का भी questions इसमें including है objective टाप टोटल question है हिंदी मेडियों में question रहने वाला है और साथ ही दोस्तों आप लोग बिलंब मत करिए फटाफट इस WhatsApp नंबर पूरा होने वाला है चलिए पूरे details में हम लोग बिज्यापन को sorry नियमा वाली को देखते हैं अब हम लोग screen पर आ चुके हैं और देख रहे हैं इस नियमा वाली को इस नियमा वाली में हम लोग सबसे पहले 1-1 point को देखेंगे इसलिए घवराना नहीं है बिहार सरकार स्व चिप्त नाम विष्टार वं और प्रारंब यह नियमा वाली बिहार स्वास्त तक्नीकी और आज पत्रित सन्युक्त संबर्ग नियमा वाली 2023 कही जा सकेगी यानि आप लोग देख रहें उपर में ही लिखा करके एक नया नियमा वाली बनाने जा रही है जो कि रहे जाएगी इसका विस्तार संपूर्ण बिहार राज्य में होगा यानि पूरे बिहार राज्य के लिए यह नियमावली लागू रहेंगे इसमें दोस्तो लिखा हुआ है कि परिभासा जब तक विशा या संदर्व में अन्यथा आप्यक्षित नहों हो इस नियमावली में यानि कि जब तक कोई नया चीज नहीं हो जाए तब तक यहीं रहेगा सरकार का मतलब बिहार सरकार विभाग से मतलब स्वास्त विभाग नियुक्ति प्रादिकार से अभिप्रेत है लेबल 7 तक के लिए निदेशक परमुख स्वास्त सवाए बिहार और लेबल 7 से उपर त तक नीकी सेवा आयोग यानि की वैकेंसी जू आएंगे वो बिहार तकनीकी सेवा आयोग के माध्यम से किलियर किये जाएंगे असपष्ट रूप से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर देखेंगे मनेता प्राप्त विश्विद्यला संस्थान से अभिप्रेत है संग दूसरे राज सरकार द्वारा यहां पर जो मनेता प्राप्त विश्य विद्यला या संस्थान रेंगे उसको भी यहां पर फॉम बरने के अनुमति मिलेंगे तो आपने देख लिए बिहार तक्निक की सेवा आयोग के लिए बिहार स्वास दिवा की वैकेंसी पूरे किये जाए जो कि राज के सभी संस्थान और अधर राज के भी संस्थान है उनको भी यहां पर मौका मिलेंगे अब यहां पर देखिएगा जो इंपर्टेंट है उसको देख लिजे भरती का मतलब क्या है परतेक संबर्ग में मुल कोटी के पदो पर नियुकति आयोग के अनुसंसा के पर सीधी भरती सी होगी यानि कि सीधी भरती का मतलब डिरेक्ट विज्यापन निकाले जाएंगे और उस विज्यापन में अपलाई करके आप लोग डिरेक्ट नोक्री लेंगे अब सेक्षनिक योगता देखेंगे सेक्षनिक योगता सीधी भरती के लिए नियुनतम आयू 21 वर्स यानि कि कम से कम आयू आपको नियूनतम 21 वर्स होगा और अधिकतम आयू जो नियामावली में रहते हैं वहीं सारा चीज रहेगा तो नियूनतम आयू पर हम लोग उत्रा साथ जयदा ध्यान देना है 21 वर्स रहने वाला है अब साथियों इसमें बात करिएगा संबंधित विग्यापन में वैकेंसी कवता क्यांगे तो पहली अगस्त को उम्र के अवधारन के परियोजनार्थ कट अफ डेट माना जागा यानि कि उम्र के लिए है ठीक है अब दोस्तों भरती परकिरिया आप लो आयोग को 30 अप्रिल तक भेजेगी यानि आपने देख लिया कि सब परतेक वर्स में एक अप्रिल तक में क्या-क्या स्थिती है कहां पर कितने रिक्तियां है कितना सीट खाली है उस सारे चीज को गनना करके रोस्टर किलेरेंस करके और 30 अप्रिल तक विभाग को भेज दिय आजाएगा परतेक वर्स और 30 अप्रिल तक विभाग को भेज देंगे स्वास्त विभाग को भेज देंगे उसके बाद आपके सामने वैकेंसे देखने को मिलेंगे तकनिकी पद है तू अधियोचना के अलोग में आयोग रिक्तियों की विग्यापित कर आविदन पत्र आम अधियोचना के अलोग में आयोग को रिक्तियों की विग्यापित कर आविदन पत्र आमंत्रित करेगा यानि कि आयोग का मतलब क्या बिहार तकनिकी सेवा आयोग उपर देख लिए बीटियसी को फर्म भेज दिया जागा और लिखीत परतियोगता परिक्छा आंक खोल करके यहाँ पर ध्यान देना है लिखीत परतियोगता परिक्छा एवं कार अनुभव के अधार पर लिखीत परतियोगता परिक्छा लिया जागा और आपके जो एक्सप्रियंस का अंक रेगा उसके अधार पर आपकी यहाँ पर चायन किये जाएंगे चायन यानि की सेलेक्षन क किये जाएंगे आपने देख लिया अब लिखित जो परतियोगता परिच्छा होगा वो कैसे कैसे होगा परतियोगता परिच्छा जो लिखित होगा वो एक सो अंकों की होंगे कितना अंकों के एक सो अंक के आपकी परिच्छा होने वाली है परवानेंट नोकरी की बात हो रहे पांच गुना कर दीजी यानि कि 10 अंक मिलेंगे इस तरह से आपको experience का अंक मिलेगा तो साथियों आपका आँक यहाँ पर खुल गया होगा कि लिखित परत्योगता परिच्छा होगा एक सो अंको के question होगे अब यह जो एक सो अंको के question होगे उसका सिल्यवस मैं अलग से अगला वीडियो में बताओंगा अगर आप लोगों को चाहिए तो तो बताइएगा comment करके सिल्यवस चाहिए तो अब देखिए आप लोग कहेंगे कि किन किलिए तो आप यहाँ पर के लिए कोटी क्या है मुल कोटी मुल कोटी यानि कि पद नाम पोस्ट क्या होगा एनम पहला एनम पर न्यूकती लिजेगा भरती लिजेगा सिधी भरती दोरा यानि कि डिरेक्ट फॉम निकलेगा और आप लोगों का न्यूकती होगा फॉम अपलाए होगा उसमें पास करे अब देखिए उसके वाद जब A&M की नोकरी ले लिजेगा तो कुछ दिन जब नोकरी कर लिजेगा तो आप लोगों का क्या होगा कि पर्मोसन होगा परुनती द्वारा यानि कि पर्मोसन होगा पर्मोसन किस अस्तर पर होगा तो वर्ये महिला स्वास्त कार करता के पद पर य को आपने इस वीडियो में पूरा कंप्लीट रूप से आपको समझ में आगया होगा कि आने वाले वेकंसी कब तक है क्या चीज होने वाला है और कैसे कैसे होगा सिलेवस का अगर डिमांड होगा तो बोलिएगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सिलेवस बता दूँगा और तैयारी करना अभी से शुरू कर दीजे अब तो येकिन हो गये होंगे न कि चंदन सर जो पहले ब परिच्छा के अधार पर आप लोग का सेलेक्शन होगा तो चलिए अभी सम लोग तैयारी शुरू करना कर देते हैं पीडियाफ आप लोग ले लिजेगा मुवाइल नमबर आप लोग देखी लिए नहीं देखे तो पुना एक बार मैं दिखा देता हूं तो मेरा मुवाइ अनम की तैयारी करनी है तो बिल्कुल रूप से शुरू कर दिजे अनम का नोट्स कैसे लेंगे आपने देख लिया साथ ही आपको मैं बता दे रहा हूं कि अब आप लोग को पढ़ना है सिर्फ पढ़ना है यह मत सोचे कि मेरा हो जाएगा या आएगा तब तैयारी करेंगे अगर आप लोग तैयारी नहीं करती हो तो फिर आप लोग ही पच्ता होगे यह मत सोचेगा कि यह वो कोई और तरीका से ले लेंगे नहीं अगर आप लोग पढ़िएगा तो आपकी नोकरी होना ताय है इसलिए अब हम सारे कैनेडेटों को अब मन लगा करके जो मैंने सारी क्लास आ रही है बैक टूबैक सारी क्लास ले रहे हैं उन सारी क्लास को भी आप लोगो को लगा तार देखते रहना हैं पहले अने क्वेशन करवाए थे 8853 के टाय में वह भी सारा क्वेशन से देखिए क्योंकि एनेम का सिलेबस अभी थोड़ी न चेंज हुआ है सेम सिलेबस है तो वह सीज़ भी आपके लिए बहुत इंपर्टेंट होगा वह सारी बाते हैं तो आप लोग समझ गे होंगे फटा-फट इंतजार करिए आप लोग के सामने दिख जाएंगे चले वीडियो को समाप्त करता हूं थांक्यू करता हुआ है